सुप्रभात छात्रों, ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम संधि के आठवें भाग में विसर्ग संधि का अध्ययन करेंगे, विसर्ग संधि को पढ़ेंगे। इसके पहले मैंने आपको स्वर और व्यंजन संधि को समझाने का प्रयत्न किया है। आशा है कि आपको चीजें समझ में आई होंगी। जो चीज न समझ में आई हो उसे आप पूछ सकते हैं कमेंट के द्वारा, ठीक है। तो विसर्ग संधि हम देख लें। विसर्ग संधि क्या है? विसर्ग के पश्चात स्वर अथवा व्यंजन आने से जो ध्वनि परिवर्तन होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जब मैंने संधि का भेद आपको समझा तभी मैंने कहा था कि विसर्ग संधि किसे कहते हैं? जो धन का चिन्ह होता है उस धन के चिन्ह के पहले विसर्ग का होना और उसके बाद किसी स्वर या व्यंजन के आने पर जो मेल होता है, जो शब्द बनता है, वो विसर्ग संधि के अंतर्गत आता है। अर्थात जो धन का चिन्ह है उसके पहले विसर्ग का होना आवश्यक है और उसके धन चिन्ह के बाद स्वर या व्यंजन कोई भी चीज हो तो वहां पर कौन सी संधि होती है? विसर्ग संधि होती है। और यही इसकी परिभाषा में बताया जा रहा है कि विसर्ग के पश्चात स्वर अथवा व्यंजन आने से जो ध्वनि परिवर्तन होता है उसे हम विसर्ग संधि कहते हैं। यही बात स्वर और व्यंजन संधि के लिए भी लागू होती है। जो धन चिन्ह, धन चिन्ह का धन चिन्ह होता है उसके पहले स्वर होना, उसके बाद भी स्वर होना स्वर संधि का परिचायक है, जबकि धन चिन्ह के पहले व्यंजन होना और व्यंजन के बाद धन चिन्ह के बाद स्वर या व्यंजन होना वो व्यंजन संधि का परिचायक है। ठीक है, तो आइए एक एक करके इसके एक दो नियम को समझने का प्रयत्न करते हैं। पहला नियम दिया हुआ है विसर्ग का ओ, अर्थात विसर्ग का ओ हो जाना। यदि विसर्ग से पहले ह्रस्व आ या दीर्घ आ हो और बाद में किसी वर्ग के तीसरे चौथे पांचवें, फिर बार बार वही बात आ रही है, वर्ग का तीसरा चौथा पांचवां वर्ण। आपको कल मैंने बताया था कि जब हम का वर्ग कहते हैं तो उसमें का वर्ग के पांचों वर्णों का बोध होता है और उन सभी की एक नियत संख्या है। अर्थात अगर हमने कहा कि वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा, मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा का वर्ग, तो का वर्ग में पांच व्यंजन है, क ख ग घ अंग। अब इनकी अगर हम नंबरिंग कर दें एक दो तीन चार पांच, तो ये इनकी नंबरिंग होगी। अर्थात का वर्ग में पहला वर्ण का है, दूसरा वर्ण खा है, तीसरा ग है और चौथा घ है और पांचवा अंगा है। तो यहाँ पे जो परिभाषा है वो क्या कह रही है, विसर्ग से पहले ह्रस्व आ या दीर्घ आ और उसके बाद में किसी वर्ग के तीसरे चौथे पांचवें वर्ण। अब यहाँ देखिए कोष्टक में लिखा भी हुआ है तीसरा चौथा पांचवा वर्ण, अर्थात ग घ अंगा, ये का वर्ग के तीसरे चौथे पांचवें वर्ण हैं। उसके बाद जा झ ञ, ये चा वर्ग के तीसरे चौथे पांचवें वर्ण हैं। ड ढ अ ये टा वर्ग के तीसरे चौथे पांचवें वर्ण हैं। ये ता वर्ग के ता था दा ना और ये पा वर्ग के में से कोई या अ य, र, ल, व, श, ह में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग का ओ हो जाता है। अर्थात ये कंडीशन है, अगर अगर धन चिन्ह के बाद जो धन का चिन्ह है उसके बाद वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण हो, ठीक है, या आ हो, या या, र, ल, व, श या ह हो, तो विसर्ग क्या हो जाता है? जो यहाँ पे विसर्ग होता है वो ओ में परिवर्तित हो जाता है। उदाहरण देख लीजिए आप, उदाहरण लिखा हुआ है अधहदन गति, अधहदन, अधहदन गति। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं विसर्ग के बाद ग है और जो ग है ये क वर्ग का तीसरा वर्ण है। अगर आपको स्मरण हो तो क, ख, ग, घ, अंगा, ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ठीक है। तो यहाँ पे जो ग है ये तीसरा वर्ण है और इस व्यंजन, सॉरी माफ करिएगा, विसर्ग संधि के पहले नियमानुसार अगर विसर्ग के बाद तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण है तो ये किसमें परि-, ये विसर्ग किसमें परिवर्तित हो जाता है? ओ में। तो अगर ये <clears throat> विसर्ग ओ में परिवर्तित हो जाएगा तो अध हमने लिखा, इसकी जगह ओ, ओ की मात्रा इसमें लगा देंगे और गति शब्द यथावत रहेगा और ये पूरा शब्द क्या बन जाएगा? अधोगति। ठीक है, यहाँ पे आप देखिए ढेर सारे उदाहरण लिखे हुए हैं। एक तरफ इधर नियम भी दे दिया है, विसर्ग प्लस आ, मन धन अनुकूल मनोनुकूल, विसर्ग धन गा, अधगति अधोगति, विसर्ग धन ज, ये सभी अपने वर्ग के तीसरे, चौथे, पांचवें वर्ण हैं, इस बात का स्मरण रखिएगा। तपह ज्योति, इधर नियम दिया हुआ है और दूसरी तरफ इस नियम को स्पष्ट करने के लिए उदाहरण दिए हुए हैं। तपह ज्योति, तपो ज्योति, विसर्ग धन दा, पय धन दा पयोद, विसर्ग धन भा, तपह भूमि तपोभूमि, विसर्गया मनयोग मनोयोग, मनरथ मनोरथ, मनः विकार मनोविकार, मनाहर मनोहर। ठीक है, तो विसर्ग के बाद तीसरा चौथा वर्ण हो या यारा लावा शाह में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग जो रहता है वो ओ में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, उसके बाद जल्दी से हम दूसरा नियम देख लें, विसर्ग का रा हो जाना। पहले नियम में विसर्ग ओ हो रहा था, दूसरे नियम में विसर्ग रा हो रहा है। विसर्ग से पहले ह्रस्व आ या दीर्घ आ से भिन्न स्वर हो तो बा और बाद में किसी वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण या आ या रा लावा हा में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग रा हो जाता है। याद रखिएगा, विसर्ग से पहले ह्रस्व अ या दीर्घ आ से भिन्न कोई स्वर, भिन्न स्वर अर्थात ई उ, अगर आ के अलावा ई उ है तो वो भिन्न स्वर हैं। और उसके अलावा क्या है, तीसरा चौथा वर्ण अगर है तो भी विसर्ग किसमें परिवर्तित हो रहा है, रा में। उदाहरण देखेंगे, निधन आशा, अब यहाँ पर विसर्ग के बाद दीर्घ आ है और नियमानुसार अगर विसर्ग के बाद दीर्घ आ है तो वो रा में परिवर्तित हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर नियम लिखा हुआ है विसर्ग धन विसर्ग धन आ, ये पूरा शब्द क्या बना? निराशा। इसी प्रकार से दूसरा शब्द है निधन जन, निर्जन। यहाँ पर भी वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण का नियम लागू होता है। जा है इसलिए ये निर्जन परिवर्तित हो रहा है। ठीक है, तीसरा शब्द है विसर्ग धन दा है, जिसमें विसर्ग के बाद धा है तो ये निर्धन परिवर्तित हो रहा है। तो इस प्रकार से जहां पहले नियम में ओ में परिवर्तित हो रहा था, वहीं दूसरे में रा में परिवर्तित हो रहा है। इस चीज का स्मरण रखेंगे। तीसरा नियम हम देख लें, विसर्ग का श, विसर्ग के पश्चात च क्ष श आने पर विसर्ग श हो जाता है। जैसे दुधन चरित्र दुष्चरित्र, निधन छल निश्चल और दुधन शासन दुशासन। तो विसर्ग ओ में परिवर्तित हो रहा है, रा में परिवर्तित हो रहा है और श में परिवर्तित हो रहा है। विसर्ग के पश्चात जब च छ श आने पर सा होता है, उसके पहले तीसरा चौथा वर्ण था तो ओ हो रहा था, यहाँ भी स्वर आ और तीसरा चौथा वर्ण था तो रा में परिवर्तित हो रहा था। फिलहाल के लिए इतना ही। इसके बाकी नियमों को हम अगले भाग में पढ़ेंगे। तब तक आप इतने नियमों को अच्छे से उदाहरण के साथ पढ़ें और पीछे जो चीजें पढ़ाई गई हैं, चाहे वो स्वर संधि के भेद हो, चाहे वो व्यंजन संधि के नियम उदाहरण हो, उन्हें अच्छे से अभ्यास करते रहिए। जो अभ्यास कार्य आपको दिया गया है, पीडीएफ में प्रोवाइड किया गया है, उसे आप अपने से नियम उदाहरण को समझ करके करते रहिए। तब तक घर पे रहिए, पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।